नो शोनल दो बहुत होगा थे एक और ने वीडियो में आपने आज का टाइटिल और थम्निल बिल्कुली सही पड़ा है यह आज तक का सबसे बेस्ट वीडियो है मेरे चैनल पर Hair Transplantation के उपर क्यों? क्योंकि दोस्तों कोई भी सब्सक्राइबर है वो कोई भी Hair Transplantation का चैनल इसलिए देखता है कि उसको यह समझना रहता है कि Hair Transplantation के दोरान किन-किन परिस्तितियों से हमको गुजरना पड़ता है means Hair Transplant के दोरान Surgery, First Wash उसके बाद Shedding Face फिर आपका जो Hair Growth होना शुरू होता है उसको लेकर उससे लेकर आपके पूरे फुल रिजल्ट था तो 10th month का मन्त का जो मेरा result है मैं Surgery के दिन के पहले से लेकर आज तक के एक-एक PICS जो है आपके साथ शेयर करूँगा इसका मतलब है एक-एक PICS में जो है बालों की गुरोध धीर है कैसी हो रहे है अच्छी नियस से इस यूनिवर्स से कुछ मांगे दो देखो आपके हेटर्स भी आपको हेल्प करेंगे आपके मुकाम तक पहुचाने के लिए मुझे पूरी तरिकी से एहसास है कि मेरा hair transplantation बहुत ही कम हुआ है लेकिन मैं अपने result से बहुत यादा खुश हूँ पिछले 10 महीने का जो है मैं आपको profile बता दूँ अपना थोड़ा सा कि मैंने पिछले 10 महीने में शुरू के 5 महीने से दवाई ये ली है minoxidil वगरा मिलाके fenastrate मैंने नहीं लिया आगे की वीडियो बया करेगी है झाल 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 झाल